नमस्कार दोस्तों, agnipath योजना को लेकर जो है कुछ दिन पहले एक नोटिस यहाँ पे जारी किया गया था और उस नोटिस में आप लोग को यहाँ पे जानकारी दिया गया था कि आप लोग का जो agnipath योजना है उसको यहाँ पे बढ़ा दिया गया है और सात साल का जो है अब आप लोग यहाँ पे agnipath योजना रहने वाला है, यानी कि अग्निवीर जो है सात साल के लिए अब यहाँ पे बनाए जाएंगे। और उस नोटिस में और भी बहुत सारा जो जानकारी वहाँ पे दिया हुआ था, तो उस नोटिस के बारे में जो है अभी अभी सरकार की तरफ से एक नया सूचना यहाँ पे जारी किया गया है, तो उसी के बारे में मैं आप लोग को यहाँ पे जानकारी देने वाला हूँ। सबसे पहले मैं आप लोग को नोटिस दिखाता हूँ कि नोटिस किस तरीके से जारी किया गया था, उसके बाद मैं आप लोग को दिखाऊंगा कि सरकार ने जो है किस तरीके से नया सूचना यहाँ पे दिया है, वो मैं आप लोग को आगे बताता हूँ। सबसे पहले यहाँ पे देखिए, मेरे पास जो है नोटिस पड़ा हुआ है और इस नोटिस में आप लोग का जानकारी दिया हुआ था कि रीलॉन्चेड अग्निपथ, यानी कि अब जो है agnipath योजना जो है रीलॉन्च यहाँ पे किया जाएगा और इस योजना का जो नाम है उसको भी यहाँ पे बदल दिया जाएगा, sainik saman scheme जो है इस योजना का नाम यहाँ पे जो है रखा जाएगा। और बहुत सारा जो चेंज है उसके बारे में आप लोग का जो जानकारी है वो इस नोटिस में यहाँ पे दिया हुआ था, लेकिन कोई भी जो है इस नोटिस के बारे में नहीं बता रहा था कि ये नोटिस जारी कहाँ पे किया गया है। सरकार ने अभी जो है यहाँ पे बताया है कि ये नोटिस कहाँ से आप लोग का आया हुआ है। सभी लोग जो है सिर्फ नोटिस दिखाए थे लेकिन बता नहीं रहे थे कि कहाँ पे जो नोटिस है उसको यहाँ पे जारी किया गया है। लेकिन अभी देखिए मैं आप लोग को बताता हूँ कि कहाँ पे जो नोटिस है उसको यहाँ पे जारी किया गया है। यहाँ पे देखिए मैंने जो है ऑफिशियली जो पीआईबी फैक्ट चेक कहाँ पे जो ऑफिशियल ट्विटर अकाउंट है उसको यहाँ पे ओपन कर रखा है। यहाँ पे देखिए पीआईबी जो कि सरकार की यहाँ पे जो है एक ट्विटर अकाउंट है और इस पे जो है जितना भी नोटिस आता है, जो भी न्यूज आता है वो इस ट्विटर अकाउंट पे आप लोग को देखने को मिल जाएगा। और यहीं पे देखिए आप थोड़ा सा नीचे आइएगा, मैं आप लोग को यहाँ पे दिखाता हूँ। तो यहाँ पे देखिए लगभग जो है सोलह घंटा पहले जो है एक ट्वीट यहाँ पे किया गया है और इस नोटिस के बारे में आप लोग यहाँ पे जानकारी दिया गया है। यहाँ पे देखिए आप लोगों को जानकारी दिया गया है कि a fake WhatsApp message claim that the Agnipath scheme has been relaunched as Sainik Samman scheme after review of several changes including duty period being extended to seven year, sixty percent permanent staff and increase income. यानी दोस्तों यहाँ पे क्या है वही आप लोग का जानकारी दिया जा रहा है कि जो नोटिस है उसमें आप लोग का जानकारी दिया गया है कि सात साल का जो है अब agniveer योजना हो गया है, साठ परसेंट यहाँ पे परमानेंट हो जाएंगे और भी बहुत सारा जो यहाँ पे इनकम है उसमें बदलाव किया गया है। तो यहाँ पे साफ साफ आप लोग का जानकारी दिया गया कि ये जो नोटिस है ये आप लोग का बिल्कुल fake notice है और ये जो है एक व्हाट्सएप मैसेज है और व्हाट्सएप का एक नोटिस है जो कि यहाँ पे लोग फैला रहे हैं और अलग अलग जगहों पे वायरल किया जा रहा है। तो जो भी लोग आप लोग को बता रहे थे कि ये जो है अब आप लोग यहाँ पे बदलाव हो गया है, अब आप लोग यहाँ पे योजना आ चुका है, तो मैं आप लोगों को क्लियर कर दूं कि यह जो योजना है ये पूरी तरीके से फर्जी है। अब जो है ऑफिशियली सरकार की तरफ से यहाँ पे सूचना दे दिया गया है कि आपका जो योजना के बारे में जानकारी दिया गया था, जो बदलाव के बारे में बताया गया था agnipath योजना के बारे में, वो आप लोग का बिल्कुल फर्जी है, कोई भी बदलाव यहाँ पे नहीं किया गया है और फिलहाल सरकार ने कोई भी यहाँ पे ऑफिशियल जो सूचना है वो यहाँ पे नहीं दिया है। यहाँ पे देखिए जानकारी दिया गया कि this message is fake and has not been issue by the government of India, यानी कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से कोई भी नोटिस यहाँ पे जारी नहीं किया गया है। तो जो भी लोग आप लोग को बता रहे थे कि अब agnipath योजना बदल गया है, तो वो लोग जो है गलत जानकारी दे रहे थे, उन लोगों को भी जानकारी नहीं था कि ये नोटिस जो है कहाँ से आया हुआ है। तो अब जो है आप लोग का ये क्लियर हो चुका है कि ये जो नोटिस है ये पूरी तरीके से फर्जी है। तो जितने भी लोग सोच रहे थे कि इसका जो है बदलाव हो चुका है, तो वो आप लोग यहाँ पे नहीं हुआ है, ये नोटिस आप लोग यहाँ पे फर्जी वायरल किया जा रहा है। तो इस तरीके से अपडेट यहाँ पे निकल के आया हुआ है।